हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है नरेंद्री और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ यूटूब चैनल अकाउंट शोर्ड शोलेशन में आज का अपना टोपिक है बहुत ही इंपोंटेंट है तो दोस्तों आज का यह जो अपना टोपिक है वो किसके लिए है एक एजेंसी वालों के लिए हैं एजेंसी वालों के लिए कैसे हैं जैसे आप लोगों को मालूम है कि आप लोग बिल बनाते हो यह किसके लिए प्रोजेक्ट है जिन्होंने एजेंसी ले रखिये और जो डिस्टिबूटर का काम करते हैं उनके लिए यह सबसे मोस्ट मैंने अपनी MRGT से बनाया था और काफी लोगों ने उसको यूज किया और अच्छा भी लगता है जैसे बिल पे प्रिंट आउट पे होना जरूरी है कि आपका बिल केस का बना है या क्रेडिट का बना है और यह जो project है ये paid project है और बाकि इससे आपको बहुत ज़्यादा आपको help मिलेगी project क्या है जैसे आप लोग किसी भी party का अगर bill बनाते हो देखो आपका salesman आपके पास आया कि उसके 10 order है 20 order है वो bill बनवाने बेठेगा तो उस case में किसी party का case का bill होता है तो किसी party का credit का bill होता है और आप लोगों को ये भी पता है कि जैसे आप लोग market में जो local market में supply करते हो तो उस case में अगर आपके bill पे case लिखा हुआ है तो वो उस bill को case ही मान लेता है तो ये आपको गलती ऐसी गलती नहीं करनी है तो एक बार में आपके लिए थोड़ा सा बताता हूँ कि आपका bill case भी बन सकता है credit भी बन सकता है UPI का मैंने अलग से उसमें option भी दे रखा है तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि एक bill बनाता हूँ क्योंकि जब भी आप bill बनाते हो जब भी आपका salesman आपके पास में बेड़ता है और 10-20 पार्टियों का bill बन बाता है तो जल्दी जल्दी आप बनाते हो तो उस case में आपको पता नहीं रहता कि किसका credit बनाना है किसका case बनाना है और गलती से आप क्या करते हो उपर जो select करते हो यानि मैंने यहाँ पर क्या किया एक पार्टि का मैं bill बनाना चाहता हूँ किसका लव परकास का मैं bill बनाना चाहता हूँ यहाँ पर मैंने एंटर किय एंटर करने के बाद मेरे पास यहां optional field में ने open कर रखे हैं तीन optional field बना रखे हैं एक बना रखा है case एक बना रखा है credit एक बना रखा है UPI तो दोस्तों जैसे आप लोगों को यह तो पता है कि आप लोग ऐसे option चालू कर लेते हो लेकिन यह only print करने के लिए होता है generally लेकिन इसमें customization की थुरू क्या कर रखा है कि आपने यहां पर case select किया है तो यह bill case का ही बनेगा credit का नहीं बनेगा और आप लोग क्या गलती करते हो कि जैसे यहां पर आपने case select किया लेकिन बिल बनाते टाइम पर इसका adjustment यहां पर मैंने एक item डाला एक quantity 500 का बिल बनाया और इस पर मैंने GST apply किया इसके बाद जैसे मैं save करूंगा तो यह क्या है case automatic case में ही जाएगा यानि मैंने यहां से इसको save किया कि यह will मैंने बना दिया दूसरा मैं will बनाता हूं और दूसरी पार्टि का क्योंकि आप जल्दी-जल्दी बनाते ओ ऐसे बनाते हो bill यहां पर मैंने item go I select किया और यहां पर दूसरी पार्टि है राजेंदर कुमार और मैंने क्या किया यहां से इसका credit का बिल बना है तो selection कहां से होगा यहीं से selection हो जाएगा अभी बहुत सारे जो software है अभी जैसे कोटा में एक software चलता है सरल software उसके अंदर इस तरह की facility है कि आपने अगर case का बिल बनाया है तो case का बिल बनेगा और credit का आपने यहां पर select किया है तो credit का बिल बनेगा यहां पर अगर मैं party का नाम select करता party का नाम मैंने select कर लिया यहां पर credit select किया एंटर किया यहां पर एक quantity डाली मैंने 500 रुपे इसका rate डाला इसके बाद जैसे मैं बिलकुष save करूँगा तो यह automatic किसमे जाएगा credit में ही जाएगा तो आपको यहाँ पर आपकी जो गलती की वज़े से क्या है BG का जो by default system है उसके अंदर क्या होता है आप optional field के अंदर credit select करो या case select करो या UPI select करो शीदा शीदा वो आपके first उपर ही जाके रुख जाता है यानि 590 यहाँ आता है तो आप जैसे इस तरह का program अगर आप बनवाते हो तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा facility मिलेगी facility कैसे मिलेगी कि आप लोग जैसे जल्दी बाजी में बनाते हो और यहाँ से आपने यहाँ से इसमें case में डाल दिया कभी UPI में डाल दिया कभी bank में डाल दिया तो इस तरह की गलती होती रहती है तो यहाँ पर अगर मैंने इसको credit select किया है तो 590 रुपे किसमें आप credit में ही आया automatic आया है यह मैंने इसमें कुछ भी नहीं किया इसके बाद मैं next bill और भी बनाता हूँ यहाँ पर मैंने क्या किया सुरेंदर की नाम से bill बनाया मैंने यहाँ पर credit select किया quantity दो एंटर करें इसके बाद 500 और पर rate लगाए और जैसे मैं bill को save करूँगा save करने के बाद यह automatic credit में ही जा रहा है अगर मैं इसको case select करता हूँ यानि मैं अगर इसको case select करता हूँ तो यह bill किसमें जाएगा case में ही जाएगा automatic case में ही चला जाएगा तो आपको देखने की जड़तनी है आपने वहाँ से selection किया है जो optional field 1 है उसके अंदर मैंने 3 selection दे रखा है case, credit और UPI यहाँ पर मैंने case का आपके लिए बता दिया है credit का भी मैंने बता दिया है अब UPI का भी मैं आपके लिए बता देता हूँ यहाँ से जैसे आप दुबारा से मैं बिल बनाता हूँ यहाँ पर मैंने enter किया अगर मैं इसको UPI select करता हूँ enter किया enter करने के बाद जैसे मैं F2 करूँगा तो यह UPI direct HDFC bank के अंदर ही जाएगा मतलब यह आपका ना तो case में जाएगा नहीं party में जाएगा तो इस तरीके से आप customization करा सकते हो इससे क्या है आपका बिल गलती से आपने 20 बिल बनाए और 20 बिल credit के ही है और आपने गलती से आपने किसी का change नहीं किया वो case में चला गया और आपने market में माल भी supply कर दिया और आपके पास अगर party के account में कोई पेसा नहीं बोलेगा तो आप पेसे किस से लोगे किसी से भी नहीं लोगे तो ये आपका personal नुकसान है तो इस तरीके से अगर आप चाते हो तो project बनुआ सकते हो इससे क्या होगा जो भी dealer लोग है जो भी distributor का काम करते है यह फिर जिन्होंने agency ले रखिये उनके लिए यह सबसे best project है यह free नहीं है यह paid है ठीक है क्योंकि ज़्यादा तर जो भी लोग आते हैं वाई सब कुछ free तो free के लिए मैंने bg के जो by default features है उनके बारे में videos बना रखिये एक गंटे के भी बना रखिये आदे गंटे के भी बना रखिये तो सारे project बिल्कुल free नहीं बना सकते तो यह जो project है यह paid है और इसमें यहाँ पर आपने जैसे enter किया enter करने के बाद यहां से save कर दिया तो अब इसका फाइदा क्या होगा देखो यहां से आपने case credit यह सारा सब कुछ बना दिया अब इसका अगर आप details देखते हो कि आज के दिन में मेरे case के बिल कितने बने है अब यह भी problems आती है लोगों को कि आज की date में 20 बिल बनाए 20 बिल में से उनके पास case पेसे कितने आने है जो भी suppliers है उसे अगर माल का पेसा लेना है तो वो केसे चेक करेंगे कितने पेसे लेने तो यहां पर एक BG ने एक special report दे रखिए display पे आपको click करना है account summary पे आपको click करना है इसके बाद यहां पे settlement summary का option है enter किया, enter किया, enter करने के बाद sales select किया, date range आपने डाले, enter किया enter करने के बाद case के बिल 590 रुपे के आपके बने है इसके बाद यह जो दूसरा डाल रखा है यह आपका है UPI, first second number UPI है और third number credit का बिल आपने जो बनाए जो इसके बाद enter करोगे तो enter करने के बाद इसकी complete report आपके सामने आ जाई यानि case के बिल 590 रुपे का एक बिल बनाए तो जो भी supply करने वाला person है जो भी date range आपने select करी है उसके इसाब से आप उससे बोल सकते होगे यह 590 रुपे आपको देना है दूसरा नंबर 1180 रुपे का जो बिल बनाए वो किस में बनाए UPI के अंदर यानि फर्स्ट सेकंड जो settlement है उसके अंदर बनाए तो 1180 रुपे का और जो उधार का आपने बिल बनाया है वो कितना बना है 14,69 रुपे चाचट पैसे का आपका उधार का बिल बनाए और टोटल आपकी जो सेल हुए 25,830 रुपे तो इस तरीके से आप पता लगा सकते हो कि आज की डेट में आपके केस के बिल कितने बने है क्रेडिट के कितने बने है UPI में कितना पेमेंट आया है तो ये सारी डिटेल्स आप BG Software के अंदर से निकाल सकते हो लेकिन ये जो मैंने सिस्टम आपके लिए बताया है कि आप लोग optional field जैसे ही आप सेलेट करोगे उसके according ही आपका बिल का जो सेटलमेंट का विंडो है automatic amount उसी में चला जाएगा तो ये बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है अगर आपको इस तरह का requirement है तो आप मुझे call कर सकते हो या फिर आप मुझे telegram पर भी संप्रक कर सकते हो तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी comment करके जरूर बताएं अगर आपको वीडियो अच्छा लगाए तो वीडियो को like और say जरूर करें Thank you